नमस्कार दोस्तों, Life Keeper चैनल में आपका स्वागत है। साथियों, जैसे कि हम सबको पता है कि भगवान ब्रम्हा, भगवान विष्णु और भगवान महेश को tridev कहा जाता है। त्रिदेवों में ब्रह्मा जी को इस जगत का निर्माता कहा जाता है। पवित्र ग्रंथ यानी पवित्र चार वेद ब्रह्मा जी के लिए समर्पित हैं, इसलिए हम उन्हें धर्म का पिता भी कहते हैं। वेदों के ज्ञान में अच्छी तरह से पारंगत होने के कारण उन्हें ज्ञानेश्वर भी कहा जाता है और उन्हें संक्षेप में प्रजापति के नाम से भी जाना जाता है। ब्रह्मा जी अन्य देवी देवताओं से भिन्न हैं। वह कोई भी हथियार नहीं रखते हैं, बल्कि इसके बजाय भगवान ब्रह्मा पद्म, जपमाला, वेद, कमंडल, एक कमल और एक चम्मच के रूप में एक राजदंड धारण करते हैं, जो यह दर्शाता है कि वह यज्ञों के भगवान हैं। पुराणों में जो ब्रह्मा का स्वरूप वर्णित मिलता है कि वह वैदिक प्रजापति के रूप का विकास है। पुराणों के अनुसार क्षीरसागर में शेषशायी विष्णु के नाभिकमल से ब्रह्मा की स्वयं उत्पत्ति हुई, इसलिए ये स्वयंभू कहलाते हैं। माना जाता है कि ब्रह्मा जी की पांच पत्नियां थी, सावित्री, गायत्री, श्रद्धा, मेधा और सरस्वती। इसमें सावित्री और सरस्वती का उल्लेख अधिकतर जगहों पर मिलता है। पुराणों अनुसार भगवान विष्णु के नाभि कमल से आविर्भूत चतुर्मुख प्रजापति ब्रह्मा की उत्पत्ति हुई। फिर ब्रह्मा जी के सत्रह पुत्र और एक पुत्री शतरूपा का जन्म हुआ। ब्रह्मा के उक्त सत्रह पुत्रों के अलावा भी उनके भिन्न भिन्न परिस्थितिवश पुत्रों का जन्म हुआ। भगवान ब्रह्मा ने सर्वप्रथम जिन चार सनक, सनंदन, सनातन और सनत कुमार पुत्रों का सृजन किया, उनकी सृष्टि रचना के कार्य में कोई रुचि नहीं थी। वे ब्रह्मचर्य रहकर ब्रह्मा तत्व को जानने में ही मगन रहते थे। इन वीतराग पुत्रों के इस निरपेक्ष व्यवहार पर ब्रह्मा को महान क्रोध उत्पन्न हुआ और ब्रह्मा जी के उस क्रोध से एक प्रचंड ज्योति ने जन्म लिया। उस समय क्रोध से जलते ब्रह्मा के मस्तक से अर्धनारीश्वर रुद्र उत्पन्न हुआ। ब्रह्मा ने उस अर्धनारीश्वर रुद्र को स्त्री और पुरुष दो भागों में विभक्त कर दिया और उन्होंने पुरुष का नाम का और स्त्री का नाम या रखा। प्रजापत्य कल्प में ब्रह्मा जी ने रुद्र रूप को ही स्वयंभू मनु और स्त्री रूप में शतरूपा को प्रकट किया। इन दोनों ने ही प्रियव्रत, उत्तानपाद, प्रसूति और आकुति नाम की संतानों को जन्म दिया। फिर आकुति का विवाह रुचि से और प्रसूति का विवाह दक्ष से कर दिया।
जब धरती पर मानव प्रजातियों की उत्पत्ति और विकास की शुरुआत हो रही थी, तब यह वही काल था जब धरती पर मानव उत्पत्ति, विकास और भविष्य का कथाक्रम लिखा जा रहा था। ब्रह्मा के एक पुत्र रुचि की पुत्री से ही विष्णु ने और दूसरे पुत्र दक्ष की पुत्री से शिव ने विवाह किया था। इसलिए यह कहा जा सकता है कि ब्रह्मा जी विष्णु भगवान और महेश से भी पहले हुए थे, इसलिए त्रिदेवों में सबसे पहले क्रम में ब्रह्मा जी को ही रखा जाता है। तो दर्शकों, ब्रह्मा जी से संबंधित यह थी कुछ जानकारियां। हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा। कृपया अपना कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी चैनल पर नया वीडियो आए तो सर्वप्रथम आपको मिले। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।